खड़ी हूँ किराना दुकान पे। गाइस मेथी की भाजी बन चुकी है बड़ी। ये देखिए आज की स्पेशल ये है।
Missing someone. Missing someone. Missing someone.
Hello guys good evening कैसे हो आप सब? I hope सब अच्छे होंगे। तो इस वक्त मैं हूँ लिफ्ट में और नीचे जा रही हूँ। आज जो रेसिपी बनेगी उसका सामान लेने के लिए। तो बहुत बहुत ज़्यादा कंटाल आ रहा था एक्चुअली बट निकल चुकी हूँ सामान लेने के लिए। तो चलो चलते हैं। आज है ना धूप नहीं है ज़रा भी, बहुत छाँव वाला मौसम है। खड़ी हूँ किराना दुकान पे, यहाँ पर आधा सामान मिलेगा और आधा सामान मिलेगा डेयरी में। तो गाइज़ मैं आ चुकी हूँ घर में और पूजा वगैरह मैं करके गई थी और ये देखो। तो गाइज़ मैं लाई हूँ ढेर सारा सामान मार्केट से और यहाँ पर मैं लाई हूँ पनीर और पनीर को हमने कट कर लिया है, साथ में मेथी की भाजी को साफ़ कर लिया है। तो फिर से एक बार हम दोनों हस्बैंड वाइफ मिलके डिनर बना रहे हैं क्योंकि आज डियर हस्बैंड की छुट्टी है। तो यहाँ पर बस हम सब सब्जियों को ना कटिंग कर रहे हैं। तो जब वो क्लास जाते हैं तो अकेली मैं बनाती हूँ, लेकिन जिस दिन वो घर में रहते हैं तो हम मिल के बनाते हैं। तो ये हमारी अंडरस्टैंडिंग खुद की है। हमको एक दूसरे को कुछ भी बोलना नहीं पड़ता है कि आप बनाओ या आप बनाओ, हम दोनों मिल के बनाते हैं। और इसी बहाने ना बातचीत भी होती रहती है और एक दूसरे को कंपनी भी देते रहते हैं हम दोनों। तो बस यहाँ पर है ना, ये सब मतलब जो सफ़ाई है ना सब्जियों की, जैसे मेथी साफ़ करना, कांदा काटना, लहसुन, हरी मिर्ची, वो सब में ही ज़्यादा टाइम लगता है। बाकी खाना तो फटाफट से बन जाता है। तो यहाँ पर है ना मुझे बनाना है पनीर शिमला मिर्च की सब्ज़ी मतलब हल्की सी ग्रेवी वाली। और मेरा ट्राईपॉड ना थोड़ा थोड़ा ख़राब होते जा रहा है और बार बार गिर रहा है अभी तो मैं उसी को संभाल रही थी। तो यहाँ पर जैसे मैंने पिछली बार पनीर की सब्ज़ी बनाई थी तो उसी मेथड से मैंने प्याज, अदरक, लहसुन, हरी मिर्ची, थोड़े से काजू और मगज़ के बीज होते हैं ना तो उन सबको मैंने हल्का सा सौटे करके थोड़ा सा पानी डाल के सॉफ्ट कर लिया था और थोड़ा सा पकने रख दिया था। उसके बाद में मसाले पीस दिए थे। तो यहाँ पर लोहे की ये कढ़ाई है, इसमें हम बना रहे हैं मेथी की सब्ज़ी। तो आज मैंने मेथी को ज़्यादा चटकाया नहीं है, थोड़ा सा मुझे कच्चा कच्चा ही खाना था। वेजिटेबल थोड़ा सा ना मतलब जितनी भी वेजिटेबल्स आप बना रहे हो ना तो थोड़ा सा आप उसको भाप में पकाओ पहली बात तो, और थोड़ा सा कच्चा रखो तो काफ़ी अच्छा है हेल्थ के लिए। पूरा मतलब जलाओ मत एकदम से। तो यहाँ पर मेथी की सब्ज़ी बना रहे हैं हम लोग। दूसरे साइड में मसाला हमारा सौटे हो रहा है। तो उसको अभी मैं मिक्सर जार में डाल के पीस लूँगी। तो यहाँ पर पीस लिया एक्चुअली मसाला सीन नहीं आया है। तो बस ऑयल में मैंने पाउडर के मसाले सब डाल दिए थे, रेड चिली पाउडर, हल्दी, गरम मसाला, वो सब। हाँ यहाँ पर मैं मसाला पीस रही हूँ अभी। तो जब तक तेल में ना मसाले मेरे भुन रहे हैं, तब तक यहाँ पर मसाला मेरा पिस भी गया है। तो इसको डाल दूँगी मैं अभी बस। यहाँ पर सारे मसाले भुन गए हैं और ये पिस भी गया है। तो काफ़ी अच्छी टेस्टी सब्ज़ी बनी थी, एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल। तो सारे मसाले डाल दिए हैं, दूसरी तरफ़ मेथी बन रही है। तो यहाँ पर है ना, मैं थोड़ा सा मजाक मस्ती करते करते काम कर रही हूँ। तो देखिए, काम तो ना हमें बहुत सारे होते हैं, घर के किसी भी कोने में आप चले जाओ, काम वहाँ पर आपको पड़ा दिखेगा, आप चाहे जितना भी कर लो, और घर घर से लेके या बाहर का कोई ना कोई काम, और यही जीवन है मतलब अपने आप को बिज़ी भी रखना चाहिए, अच्छी बात है। लेकिन अगर आप काम कर रहे हो, उसको एंजॉय करके करो तो ज़्यादा बेटर है मतलब आप बोर नहीं होने चाहिए कुछ भी करते हुए। तो मेरी तो बस यही आदत है, काम करती रहती हूँ तो जैसे टीवी में गाने लगा देती हूँ या खुद गाने गाती हूँ या कोई कॉमेडी सीरियल लगा देती हूँ या न्यूज़ लगा देती हूँ, स्टोरी लगा देती हूँ। तो मतलब ऐसे बोर होके मैं काम नहीं करती हूँ कभी भी और हमेशा हैप्पी रहना ही चाहिए। तो आप भी हैप्पी रहिए हमेशा और अपने काम को एंजॉय कीजिए। तो यहाँ पर इसी के साथ में मतलब दोनों सब्जियाँ मेरी बनने के लिए आई हैं, मेथी की सब्ज़ी और पनीर की सब्ज़ी। तो बस यहाँ पर बातें करते करते, मस्ती मजाक करते करते ओवरऑल मेरा SARA KHANA BAN चुका है और बस मुझे डालनी है गर्मा गर्म रोटियाँ। तो सब्ज़ी मैं आपको दिखाती हूँ कैसी बनी है और मेथी की सब्ज़ी भी कैसी बनी है। तो मुझे तो बहुत अच्छी लगी, तो आप लोग देखिए आगे।
तो गाइज़ मेथी की सब्ज़ी बन चुकी है और पनीर शिमला मिर्च बन चुका है। अब गूंदने जा रही हूँ आटा। तब तक पूर्वी क्लास से आ जाएगी, फिर खाएँगे गर्मा गर्म रोटियाँ और सब्ज़ी भी बन जाएगी।
गाइस मेथी की भाजी बन चुकी है, बड़ी ही टेस्टी सी। और ये देखिए आज की स्पेशल ये है पनीर शिमला मिर्च की सब्ज़ी, जो कि बहुत ही डिलीशियस लग रही है और खाने में भी बहुत टेस्टी है।
क्या कर रहे हो? तो गाइस देखिए, इतना खाना बनने के बाद भी बैंगन के भरते की कसर रह गई है। तो यहाँ पर डियर हस्बैंड भून रहे हैं बैंगन को और अभी हम बनाएँगे इसका भरता। जैसे कि मैंने आपको बताया, यहाँ पर भुन रहा है बैंगन और ये बनने वाला है सरसों के तेल में इसका भरता। तो चलिए देखते हैं, फ़र्स्ट टाइम ट्राई करते हैं।
तो गाइस बस यहाँ पर भून रही हूँ मैं टमाटर, प्याज और लहसुन और बैंगन को, और मैं बनाऊँगी एकदम गाँव के स्टाइल में बैंगन का भरता और एक साइड में मैं बना रही हूँ गर्मा गर्म रोटियाँ। तो ये सब करने के बाद ना मुझे थोड़ा मम्मी के घर भी जाने का है तो बच्चों की तबीयत कुछ ठीक नहीं है तो मैं आती हूँ उन लोग को देख के। तो खाना बनाने के बाद मैं रात को मैं गई थी। तो यहाँ पर मैंने सभी के लिए खाना निकाल दिया है। खुशबू बहुत ही अच्छी आ रही है सच में। तो चलिए मैं भी खा लेती हूँ। आ जाइए आप लोग भी खाने के लिए। और यहाँ पर आ गए थे एसी वाले भैया रात के साढ़े नौ बजे, क्योंकि एसी मुझे कुछ डाउट लग रहा है, कूलिंग कम हो रही थी। तो यहाँ पर मैंने भैया को बुला लिया था।
तो गाइस खाना हो चुका है और गई थी मम्मी के घर, बच्चों से भी मिलके आ गई और क्लीनिंग भी सारी हो चुकी है। तो चलिए बहुत लेट हो गया है, सो जाती हूँ। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना, चैनल पे न्यू हो तो चैनल पे न्यू हो तो सब्सक्राइब कर देना। Bye bye, good night.